अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली? उम्मीद है जिससे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और ले आई हूँ आप लोगों के लिए एक न्यू व्लॉग। पहले तो आप सबका बहुत शुक्रिया, लास्ट जो मेरे भाई के निकाह का व्लॉग है आप सबने इतना अच्छा रिस्पॉन्स दिया, उस पर इतनी प्यारी प्यारी दुआएं दी और बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स था। अल्हम्दुलिल्लाह आप सबका बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा मुझे। तो इसीलिए मैं अब नेक्स्ट व्लॉग भी बड़ी जल्दी जल्दी में लेके आई हूँ। अभी तीन दिन लेट हो गई हूँ। <laughs> व्लॉग वगैरह एडिट कर लिया था, वाईफाई का कुछ प्रॉब्लम था इस वजह से मैं लेट हो गई हूँ। खैर फिर भी फाइनली आज आप लोगों को व्लॉग मिल गया है। अभी फ़ौरन से लाइक कर दे Video को, बहुत मज़े की होने वाली है। तो ये निकाह की रात वाला व्लॉग है, मतलब जहाँ से मैंने निकाह का व्लॉग एंड किया था ना, मैंने हॉल से ही एंड कर दिया था क्योंकि घर आके जब मेरे मोबाइल की चार्जिंग बहुत लो हो गई थी इसलिए मैंने फ़ौरन से आके चार्ज पे लगाया। उसके बाद जब घर से सब मेहमान गए थे ना रात के टाइम, हमने गिफ्ट वगैरह ओपन किए जो मैंने पीछे दिखाए हैं भाई के लिए जो गिफ्ट थे, परफ्यूम वगैरह, पैंट शर्ट वगैरह, जितने हो सके मैंने दिखा दी क्योंकि इस वक्त मेरा बिल्कुल दिल नहीं था, थकी पड़ी थी मैं। ये निकाह वाले दिन का व्लॉग है। इसके बाद रात को इतनी भूख लग गई थी ना, तो फिर हम लोगों ने के एफ सी ऑर्डर करा लिया था और पूरी फैमिली ने मिल के खाया। और मोहम्मद साहब भी यहाँ पे भागे फिर रहे थे, भी जाग रहा था, इसे भी लेट सोने की आदत हो गई थी। <laughs> यहाँ पे सोता ही नहीं था, जागता रहता था, हमारे साथ खेलता रहता था, तो इसकी भी रूटीन ख़राब हो गई थी। फिर यहाँ पे रात वहाँ पे ख़त्म हुई, निकाह वाला दिन वहाँ से कम, मतलब कंप्लीट हो गया और अब ये नेक्स्ट डे स्टार्ट हो गया था। और सुबह उठते ही जो है ना जूस पिया, उसके बाद कुछ खाने का दिल नहीं करा था क्योंकि रात को इतना लेट नाइट हमने के एफ सी वगैरह खाया था। फिर उसके बाद मिठाई की तरफ आ गए जो हमने डिवाइड वगैरह करनी थी ना, मतलब तकसीम करनी थी फैमिली में और इधर उधर। बस यहाँ पे वही मिठाई वगैरह टेस्ट भी मैं कर रही थी कि किस तरह की, बहुत मज़े की थी, इसे I think मन पसंद कहते हैं। तो फिर वही बस थोड़ी घर के लिए रखेंगे, ज़्यादा नहीं मिठाइयाँ वगैरह घर के लिए रखेंगे, बाहर ज़्यादा तकसीम कर देंगे। और यहाँ पे आ गई थी बारी सलामियों की जो कि निकाह वाले दिन मिली थी और वाले भाई ने मुझे पकड़ाए थे और मैंने मम्मा को दिए थे। तो मैंने कहा चलो अब जल्दी करो, मुझे बड़ी एक्साइटमेंट हो रही है कितने कलेक्ट हुए पैसे। मैंने कहा ये भी सही बात है भाई, जिनके निकाह वगैरह शादी होती है उनके पास काफ़ी जो है ना पैसे जमा हो जाते हैं। <laughs> कुछ दिन तो बंदा अमीर सही हो जाता है, फिर उसके बाद फिर वही नॉर्मल रूटीन पे आ जाओ वापस। <laughs> और यहाँ पे बस हो गई थी कलेक्ट और जो है ना टोटल कितनी हुई थी आप लोग गेस करें। <laughs> मैं ही बता देती हूँ। इस तरफ भी सिक्सटी टू सेवेंटी तक हुई थी और भाभी की तरफ भी इतनी हुई थी सेवेंटी तक ना, तो मतलब दोनों तरफ से तकरीबन बराबर ही थी, बाकी अच्छी हो गई थी, अच्छी खासी। <laughs> और जब यहाँ पे भाई इन्वेलप खोल रहा था ना, उससे ज़्यादा मुझे एक्साइटमेंट हो रही थी भाई कितनी सलामियाँ हो गई, मैनू जल्दी दस दो। <laughs> खैर आप लोगों को क्या ऐसे होते हैं एक्साइटमेंट, किसी कोई भी चीज़ हो, लेकिन ऐसी कोई भी चीज़ हो ना, मज़ा आता है बंदे को ना देखने में और इस तरह के छोटे छोटे मोमेंट्स को एंजॉय करना चाहिए ना। खैर जी उसके बाद जी हम लोग ज़रा जा रहे थे बाहर और आप लोग सोचोगे उन कितने चल रही है, इतने दिन फिर दी रही है। <laughs> और मुझे कमेंट आया था आपकी पंजाबी बहुत अच्छी है। भाई आपको अच्छी लगी पर मुझे मुझे आती नहीं है पंजाबी सही से बोलने, इधर उधर से सीख सूख के पता नहीं मैं कैसी पंजाबी बोलती हूँ। मतलब कि हर शहर की डिफरेंट पंजाबी होती है ना, पर मेरी पंजाबी वक्खरी लगती है मुझे, मिक्स है हर मतलब मिक्स लगती है मुझे क्योंकि मैं जगह जगह से सीखी है। <laughs> कभी कोई भी क्लिप देख लेती हूँ तो उस हिसाब से मतलब आ जाती है। खैर यहाँ पे हम लोग जा रहे थे पार्लर और पार्लर जा रहे थे, अभी फिर जा रहे हैं, आप लोग सोचे होंगे। हम लोग इससे जाए थे क्योंकि मेरी बहन ने चले जाना था कल परसों, उसे कुछ काम था फेशियल वगैरह ऐसी चीज़ें करानी थी तो बस उसके साथ मैं पूरा दिन लगा के यहाँ पे रात हो गई थी। मैं क्या हूँ, मैंने कुछ खिला। <laughs> मुझे इतनी भूख लग गई थी तो कुछ मैंने कहा मीठा ही खिला दो। पार्लर के बिल्कुल साथ ही जो है ना स्वीट क्रीम है तो इसका बड़ा फ़ायदा है मुझे। खैर मैंने कहा आज कुछ डिफरेंट ट्राई करती हूँ, हमेशा मैं इनका लावा के आइसक्रीम वगैरह ऐसी चीज़ें खाती हूँ तो मैंने कहा चलो ये ना इसकी न्यूटेला स्टफ्ड कुकी जो होती है वो ट्राई करती हूँ। तो यार कुकी में तो न्यूटेला नाम की कोई चीज़ ही नहीं थी। <laughs> न्यूटेला मतलब यार अंदर थी नहीं, बिल्कुल कुकीज़ ही थी। मतलब ना बहुत ही थिन सी थी, मुझे इतनी नहीं पसंद आई, बहुत मतलब नॉर्मल थी। फाइव नंबर दूँगी मैं इसे टेन में से, इतनी ज़्यादा नहीं मुझे अच्छी लगी, मुझे इनका लावा केक ही सूट करता है, वही नेक्स्ट टाइम लूँगी अब मैं ना। मतलब बस ठीक थी। तो अगर कोई ट्राई करने का सोच रहा है ना तो उसे गलती ना करियो। <laughs> अगर आप लोगों को बहुत ज़्यादा दिल कर रहा है तो खा लें, लेकिन लावा केक इनका ज़्यादा बेस्ट रहता है इस प्राइस में ना। खैर जी, फिर उसके बाद जो है ना हम लोग आ गए थे घर वापस और यहाँ पे आती मुझे नमकीन खाने का भी कुछ दिल कर रहा था क्योंकि मैं सुबह नाश्ता भी नहीं किया था और वहाँ पूरा पार्लर में दिन गुजार के मीठे का भी इतना कोई मुझे ख़ास जो है ना मज़ा नहीं आया, आइसक्रीम खाई खाई और वो उसके बाद जो है ना मैं कहा मैंने कोई खाना दे दो तो आज मम्मा ने बहुत दिनों बाद कुछ दाल चावल बनाए थे क्योंकि निकाह वाले दिनों में हमने बहुत फास्ट फूड और ऐसी चीज़ें खाई हैं। तो आज दाल चावल थे साथ में जो है ना कटलेट्स बनाए थे और मैंने जो है ना कटलेट्स का जो मतलब अंडा फ्राई किया था उसके साथ बच गया था, बड़ा मज़े का वो अंडा लगता है। तो बस इस तरह मज़े से जो है ना हम लोगों ने अपना जो है ना रात का डिनर कर लिया और उसके बाद बारी आ गई थी आज मेरी बर्तन धोने की। बड़ा मैंने मम्मा कहती तू इंजॉय कर रही है ना बाहर उनका कम। <laughs> तो फिर मैंने कहा चलो आज मैंने खाना वगैरह कुछ भी नहीं बनाया। तो मैं बर्तन धोने आ गई। तो थे मैं किचन में कुछ होना ऐसा हो नहीं सकता। पतीली मेरी थोड़ी सी चाय और पत्ती इतनी ज़्यादा, वो सारी मुझसे गिर गई, इतना ਖਲਾਰਾ ਪੈ ਗਿਆ ना। फिर मैंने वो फ़र्श साफ़ किया, उसके बाद बर्तनों की तरफ आई, हाय मैं तो थक गई थी इस टाइम पे थक गई थी बिल्कुल। और फिर मैंने ढेर सारे बर्तन साफ़ किए और फिर मुझे उसके बाद मिला इनाम। मैंने ना भाई से मिठाई मंगवाई थी तो फिर ना भाई हमारे लिए डेयरी मिल्क भी ले आया। मेरा इतना दिल कर रहा था ना, वाकई इस टाइम पे बहुत दिल कर रहा था चॉकलेट वगैरह खाने का। लेकिन ना मैंने उसे कहा नहीं था कि लेके आना, मैं ऐसी बैठी हुई थी, मोबाइल वगैरह यूज़ कर रही थी, व्लॉग एडिट कर रही थी इस दिन भी ना। तो फिर भाई जब डेयरी मिल्क लेके आया ना, मैं इतनी एक्साइटेड हो गई ना, इतनी खुशी हुई ना मुझे कि यार मैं भी सोच ही रही थी और वो आ गई चीज़, बहुत मुझे अच्छा लगा। ऐसे दिली खुशी होती है ना जो इंसान कोई सोच रहा हो वो पूरी हो जाए चीज़, अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस हाफ़ इकरा को दी और हाफ़ मैंने ली और मज़े से फिर मैंने खाई। <laughs> उसके बाद ये जो मिठाई मैंने मंगवाई थी ना, मैंने अपनी क्लास वालों उसके लिए मंगवाई थी क्योंकि मैंने अब जाना था कॉलेज छुट्टियों के बाद, मैंने काफ़ी छुट्टियाँ कर ली थी निकाह वाले दिनों में ना, लीव भी लगवाई थी लेकिन फिर भी छुट्टियाँ भी हो गई थी एक तरह से काफ़ी मेरी ना। तो फिर इस वजह से मैंने कहा चलो अब काफ़ी दिनों बाद कॉलेज जा रही हूँ तो सबको पता है भाई का निकाह हुआ है तो इस खुशी में मिठाई लेके जाते हैं, अच्छा लगता है ना बंदा लेकर जाए, खुशी होती है इस तरह से। तो फिर मैंने बस पूरी क्लास को जो है ना मिठाई दी थी इस खुशी में। और जी फिर रात को बनाया था जी कीमा भुना हुआ और मैंने सोचा आप लोगों के साथ recipe ज़रूर रिकॉर्ड करनी है। काफ़ी दिन हो गए, आप लोग भी सोच रहे होंगे, मिस कर रहे होंगे ना मेरी recipe. काफ़ी लोग कहते हैं आप ही आप प्लीज़ recipe ज़रूर सिखाया करें व्लॉग में। तो काफ़ी देर से मैं व्लॉग में नहीं सिखा पाई थी क्योंकि शॉपिंग वगैरह इस चीज़ों में बड़ी बिज़ी थी। तो recipe तो दूर की बात, मैं खुद कभी खाना नहीं घर में बना रही थी। तो बस आज फिर मुझे मौका मिला और मैंने कहा ज़रूर आप लोगों के साथ recipe रिकॉर्ड करके शेयर करनी है। तो बस यहाँ पे हम बनाएंगे आज मटन का या बीफ का, जो भी आपके पास है वो कीमा ले लें। एक किलो मैंने कीमा लिया जिसको मैंने डाल दिया कढ़ाई में। उसके अंदर मैंने मैंने डाले कुछ लहसुन के जवे, जिसमें से थे तकरीबन बारह से पंद्रह लहसुन के जवे, दो दरमियाने साइज़ की प्याज, तीन से चार हरी मिर्चें और जी यहाँ पे देख लें मसालों में जाएगा नमक वन टीस्पून, सूखा धनिया पिसा हुआ टू टीस्पून और ये जो साबुत मोटी दादर मिर्च ये वो ली है तकरीबन पाँच छः और एक चम्मच यहाँ पे ली है सफ़ेद मिर्च पिसी हुई और ये अगर इसकी जगह आप काली मिर्च पिसी हुई भी ले सकते हैं, ठीक है। एक चम्मच इसके अंदर जाएगा ज़ीरा और अंदर कुछ खड़े मसाले हैं, लौंग, दालचीनी वगैरह ऐसी चीज़ें और पानी डाल देंगे इसके अंदर अभी फ़िलहाल एक गिलास। अब बस इस सब चीज़ों को आपने मिक्स कर लेना है। बड़ा ही ईजी सा तरीका है कीमा बनाने का। बस आपने जो है ना कीमा डीप फ्रीज़ लेना है, मतलब वो जो है ना फ्रीज़ हुआ हुआ नहीं लेना है। तो बस इसको जो है ना आपने पकाने के लिए रख देना है तेज़ आंच पे, ताकि जो है ना कीमे का कलर थोड़ा सा पिंक से वाइट हो जाए। इसमें मैंने ना एक गिलास पानी और डाल ली जिसमें सब चीज़ें ना अच्छे से डिप हो जाए, पूरा चीज़ों डिप होनी चाहिए। दो गिलास पानी मैंने इसमें टोटल डाला है। और एक बात का ख्याल रखना है, मैंने इसके अंदर अदरक नहीं डाला, खाली लहसुन डालें और वो भी साबुत डालें, सही हो गया, उसको कट करके या पीस के नहीं डाला। अब मैंने इसके ऊपर रख दिए टमाटर, तीन अदद टमाटर थे जिसको मैंने दरमियान से ना एक टमाटर को स्लाइस में कट किया और ऐसे ऊपर रख दिए छिलके के साथ, ठीक है। जब आप इसको पंद्रह से बीस मिनट ढक्कन दे के रख देंगे ना बीस मिनट के लिए पकने के लिए दरमियानी आंच पे, तो कीमा भी तकरीबन एटी परसेंट डन हो जाएगा और जो टमाटर वगैरह के छिलके वो सब कुछ नरम हो जाएंगे, तो छिलके ईजिली रिमूव हो जाएंगे। उसके बाद ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਕੁੱਟ ਲਾਣੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਆਇਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁੱਟ ਲਓ, ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੁੱਟ नहीं सकते <laughs> तो फिर इसीलिए इसको आपने जो है ना अच्छे से मिक्स कर लेना, इजीली जो है ना ये कुट जाएंगे। उसके बाद लहसुन जो होता है ना वो भी बहुत सॉफ्ट हो जाता है बीस मिनटों में, तो उसको भी चमचे से इस तरह से मैश कर देंगे। ये जो इस तरीके से आप चीज़ें डाल के अंदर ही मैश करते हैं ना, उसका जो फ्लेवर आता है ना वो बहुत अच्छा आता है। तो बस आपने इसको जो है ना अब तेज़ आंच पे पकाना है। देखा अभी मैंने पहले ऑयल नहीं डाला था, इस पॉइंट पे मैंने इसमें ऑयल डाला है। पहले सिर्फ मैंने पानी में सब चीज़ों को पकाया था बीस मिनट के लिए कि ये गल जाए। अब जब ये हो जाएगा ना टमाटर वगैरह और लहसुन अंदर अच्छे से मिक्स, इसके बाद तुसी ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦੇਣਾ ऑयल ਨੂੰ ਲਹਿਰਾਂਦਾ ਹੋਇਆ। <laughs> ऑयल डालना था, मैं सोचा इसको स्लोमो में बनाती हूँ, तो वो फिर मैंने ना इसके अंदर डाला है तकरीबन एक कप के करीब ऑयल। अभी मैंने एक चम्मच यहाँ पर डाल के दिखाया, लेकिन मैंने इसमें एक कप ऑयल डाला था क्योंकि इसमें जो है ना ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत होती है। अब आप देख सकते हैं ऑयल आपको नज़र आ रहा होगा क्योंकि मैंने बाद में डाल दिया था तो वो बन नहीं सकी Videos की ना। तो आपने ऑयल ज़्यादा डालना है, इसके जो कीमा है भुना हुआ इसमें ये टेस्ट देता है ऑयल ज़्यादा ना। फिर उसके बाद भुनाई के बाद ना मैंने इसके अंदर देसी घी डाला है। देसी घी पड़ा है तो डालें, वरना स्किप कर दें।
और बस इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना। जब अच्छे से भुनाई हो जाएगी ना तो फिर आपने इसके अंदर डालना थोड़ा सा पानी, क्योंकि ये जो कढ़ाई है ना लोहे की है, इसमें अगर पानी नहीं ना मैं साथ साथ डालूँगी तो वो जल रही है साइड से देखे, इसलिए तो आप अपनी कढ़ाई के हिसाब से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ना इसको भूनते जाएँ। और उसके बाद जी एंड पे मैंने इसके अंदर डाल दिया फेंटा हुआ दही। ये मेरे पास था तकरीबन एक कप के करीब दही था जिसको मैंने बीट किया हुआ था। और उसके बाद जो है ना इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और ये देखिए जी क्या कमाल लुक आई है कीमे की। और अब इसके अंदर एंड पे कुछ मसाले जाएंगे जिसके अंदर है जी एक चम्मच काली मिर्च पिसी हुई, एक चम्मच दी हमारे पास है गरम मसाला पिसा हुआ और एक चम्मच है ज़ीरा पिसा हुआ। तो जी बस ये लास्ट मसाले थे, इसके अलावा और कुछ भी नहीं डालना आप लोगों ने। और जी कीमे को बहुत अच्छे से आप लोगों ने इसमें भी मतलब भून लेना मसालों में। और यहाँ पे जो है ना मुझसे गलती से <laughs> क्लिप दोबारा ऐड हो गया, मैं इसको डिलीट नहीं कर सकती वरना मुझे दोबारा सारी वॉइस ओवर करनी पड़ेगी। तो आप लोग इसको इसी तरह बस इग्नोर करें, बस मसाला मैंने एक बार ही डाला है, ठीक है, दो बार डबल मुझसे ऐड हो गए हैं। तो बस जी यहाँ पे अब कीमे के एंड में जो है ना आप लोगों ने अगर ग्रेवी थोड़ी रखनी है थोड़ा सा पानी डाल लें और धनिया पुदीना हरी मिर्च जो डालना डाल लें। और ये ज़बरदस्त सा टेस्टी सा कीमा रेडी हो गया है। बहुत मज़े का भुना हुआ कीमा बना था। और स्पेशली अगर आप लोहे की कढ़ाई में बनाएंगे ना, जो कि मैंने स्पेशल इसी चीज़ के लिए ऑर्डर कराई है कि इसमें मैं ऐसी कढ़ाई वगैरह या ऐसी चीज़ें बनाऊँ तो बड़ा अच्छा टेस्ट आता है। तो ये नहीं भी है तो ज़रूरी नहीं, जो भी कढ़ाई है उसमें बनाए, टेस्ट तो बस हाथों में होता है ना इंसान के। तो बस आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना, मुझे फीडबैक देना कि recipe कैसी बनी। मेरी फैमिली को तो बहुत पसंद आई थी। मिर्च नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप सेट कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ नए व्लॉग के साथ। लाइक शेयर सब्सक्राइब, प्यार सा कमेंट। अल्लाह हाफिज़ जी, खुश रहें।